अगर आपके पास एक PDF फाइल है और आप उस PDF फाइल को किसी को भेजना चाहते हैं या कहीं पर अपलोड करना चाहते हैं और आपकी उस PDF फाइल का जो साइज है वो लार्ज है, जैसे कि 10 MB, 20 MB या इससे भी ज़्यादा साइज है, तो आप उस PDF फाइल को किसी को भेजने से पहले, कहीं पर अपलोड करने से पहले उसके साइज को कम करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ कि आप अपनी PDF फाइल के साइज को कैसे कम कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, आपको अपना PDF डॉक्यूमेंट कहीं पर अपलोड करना होता है, वहां पर आपको एक रिक्वायर्ड साइज मिलता है, आप उसी साइज में अपनी PDF डॉक्यूमेंट को वहां पर अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लाता रहता हूं।
तो उसके लिए हम यहाँ पर आ चुके हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। अब मैं आपको PDF फाइल दिखाने वाला हूँ जिसका मैं साइज़ Reduce करने वाला हूँ, कंप्रेस करने वाला हूँ। तो चलिए पहले मैं आपको उस PDF को दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर PDF फाइल देखने को मिल रही होगी। तो चलिए पहले मैं आपको इसका साइज़ चेक करा देता हूँ कि इस PDF फाइल का कितना साइज़ है। PDF फाइल का साइज चेक करने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आने के बाद इस पर राइट क्लिक करेंगे और जैसे ही हम यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको सबसे लास्ट में एक ऑप्शन देखने को मिलता है प्रॉपर्टीज। तो आपको इस प्रॉपर्टीज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, तभी आप इसके साइज को चेक कर पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। अब जैसे ही आप प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक साइज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा 5.87 MB हमारी PDF फाइल का यहाँ पर साइज है। तो चलिए हम इस PDF फाइल के साइज को Reduce करने वाले हैं, कंप्रेस करने वाले हैं। तो हम कैसे करेंगे, तो चलिए उसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, उसके लिए आपको यहाँ पर कोई भी गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। तो चलिए पहले मैं इसको कट कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर कोई भी गूगल क्रोम ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही मैं वहाँ पर क्लिक करता हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलने वाला है। आपको यहाँ पर एक सर्च बार देखने को मिल जाता है। आपको यहाँ पर क्या लिख करके सर्च करना है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो आपको यहाँ पर लिख करके सर्च करना है I love PDF। इस तरीके से आपको यहाँ पर I love PDF लिख लेना है। उसके बाद यहाँ पर एंटर कर देना है आपको। जैसे ही आप यहाँ पर I love PDF लिख करके सर्च करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलने वाला है। आपको यहाँ पर काफी सारी वेबसाइट देखने को मिल जाती हैं जो कि आपकी PDF फाइल के साइज को Reduce करके दे सकती हैं, कंप्रेस करके दे सकती हैं। तो चलिए हम यहाँ पर कौन सी वाली वेबसाइट पर क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पर सबसे पहली वाली वेबसाइट पर क्लिक करूंगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं I love PDF online PDF tools for PDF lovers. तो मैं यहाँ पर इस वाली वेबसाइट पर क्लिक करूंगा। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। अब जैसे ही आप उस पहली वाली वेबसाइट पर क्लिक करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे टूल मिल जाते हैं जिनसे कि आप अपनी PDF फाइल को एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर काफ़ी सारे टूल मिल जाएंगे, आप अपने अकॉर्डिंग इनको यूज कर सकते हैं। तो हमें तो यहाँ पर अपनी PDF फाइल के साइज को कंप्रेस करना है। उसके लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है Compress PDF, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है सिलेक्ट PDF फाइल, मतलब आप यहाँ पर क्लिक करके अपनी PDF फाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं। और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करके अपनी PDF फाइल को अपलोड कर लेंगे उसके बाद आपकी PDF फाइल का जो साइज है वो Reduce होना, कंप्रेस होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक करके अपनी PDF फाइल को अपलोड कर लेते हैं।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको ये हमारी PDF फाइल देखने को मिल रही होगी। इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपकी PDF फाइल जिस भी ड्राइव में रखी हो आप वहाँ पर उस ड्राइव में जाकर के अपनी PDF फाइल को सिलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है ओपन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे मैं वहाँ पर ओपन पर क्लिक करता हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो PDF फाइल थी वो यहाँ पर अपलोड होकर के आ चुकी है। तो चलिए पहले मैं आपको इसका अभी भी यहाँ पर साइज दिखा देता हूँ, जो कि इस PDF फाइल का कंप्रेस होने से पहले साइज है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर ऊपर देखने को मिल रहा होगा 5.87 MB और उसी के पास में आपको यहाँ पर 15 पेजेस देखने को मिल रहे होंगे। तो चलिए हम अपनी PDF फाइल के साइज को कम करते हैं। तो हम अपनी PDF फाइल के साइज को कम करने के लिए क्या करेंगे, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है कंप्रेस PDF, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो यहाँ पर प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी है। ये आपके इंटरनेट कनेक्शन के ऊपर होता है, जितना अच्छा आपका इंटरनेट कनेक्शन होता है उतना ही जल्दी हो जाता है। जितनी बड़ी आपकी फाइल होगी उतना ही टाइम लेता है। यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ये परसेंटेज चलती हुई दिख रही होगी। और जैसे ही हमारी यहाँ पर प्रोसेसिंग डन हो जाती है उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो PDF फाइल का साइज था वो यहाँ पर रिड्यूस हो चुका है। 74% हमारी जो PDF का साइज था वो यहाँ पर कम हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। Your PDF are now 74% smaller. जैसे कि आपको यहाँ पर पहले का साइज देखने को मिल रहा होगा 5.87 MB और आप यहाँ पर स्मॉलर होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी PDF फाइल का साइज कंप्रेस होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं 1.59 MB हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड कंप्रेस्ड PDF, मतलब आपकी जो PDF फाइल थी जिसका साइज कंप्रेस हुआ है उसको आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेता हूँ। और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी यहाँ पर डाउनलोड भी हो चुकी है। यहाँ पर क्या होता है, एक बार जैसी ये कंप्रेस हो जाती है ऑटोमेटिकली यहाँ पर डाउनलोड हो जाती है। ये मैंने आपको दिखाने के लिए दोबारा से इसको डाउनलोड कर लिया है, जैसे कि आपको यहाँ पर ये देखने को मिल रहा होगा। तो चलिए अब मैं अपनी PDF फाइल को ओपन करके दिखाता हूँ, उसका साइज भी आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर मैं डाउनलोड में आ जाता हूँ और यहाँ पर ये दोनों PDF जिनका साइज रिड्यूस हुआ है, कंप्रेस हुआ है, आपको यहाँ पर दोनों PDF वो देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए हम इस PDF फाइल का साइज चेक करते हैं। इस पर मैं यहाँ पर राइट क्लिक करूंगा, उसके बाद मैं यहाँ पर प्रॉपर्टीज पर क्लिक कर दूंगा। और जैसे ही मैं यहाँ पर प्रॉपर्टीज पर क्लिक करता हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी PDF फाइल का साइज यहाँ पर कंप्रेस हो चुका है। तो इस तरीके से आप भी किसी भी PDF फाइल का साइज कंप्रेस कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह का इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लाता रहता हूँ। दोस्तों अगर आपको वीडियो के बारे में कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई करूंगा। अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।